हेलो दोस्तों, मैं विनोद, मैं आज आप लोगों को बताने जा रहा हूं किस तरह से आप अपना trade लाइसेंस कैंसिल कराएंगे। अगर आपका ट्रेड लाइसेंस कोलकाता में है और KMC के अंतर्गत आता है तो किस तरह से आप अपना ट्रेड लाइसेंस कैंसिल कराएंगे। आप मेरे वीडियो को ध्यानपूर्वक अंत तक देखते रहिए, जिससे कि आप भी अपना ट्रेड लाइसेंस खुद ही कैंसिल करवा सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आप मेरा वीडियो को लाइक कीजिए, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल वाले बेल आइकॉन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए, जिससे कि आने वाले सारे नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। मैं इस तरह का वीडियो आप लोगों के पास लेकर आते रहता हूं। तो चलिए जानते हैं किस तरह से आप अपना ट्रेड लाइसेंस कैंसिल करेंगे। Procedure for closure of trade license. The applications for closure should be accompanied by necessary supporting documents along with original and photocopy of certificate of enlistment of current year duly paid. If any certificate holders wants to close the business in the current financial year and does not want any demand notice to be raised in the next financial year, the applications for such must be received by the concerned location office latest by 31st March of the current financial year. Any application for closing of business received after 31st of March of the particular financial year will have to clear the demand up to that financial year in which the application for the closing of business is submitted. Trade license बंद करने के लिए आवेदन आवश्यक सहायक दस्तावेजों के साथ-साथ वर्तमान वर्ष के प्रमाण पत्र का मूल और फोटोकॉपी प्रमाण पत्र के साथ होना चाहिए। यदि कोई प्रमाण पत्र धारक वर्तमान वित्तीय वर्ष में व्यवसाय बंद करना चाहता है और वह नहीं चाहता है कि अगले वित्तीय वर्ष में कोई डिमांड नोटिस उठाया जाए, तो ऐसे आवेदनों के लिए संबंधित लोकेशन कार्यालय को वर्तमान के 31 मार्च तक न्यूनतम आवेदन प्राप्त करना होगा। वित्तीय वर्ष व्यापार के समापन के लिए कोई भी आवेदन विशेष वित्तीय वर्ष के 31 मार्च के बाद प्राप्त होता है, उस वित्तीय वर्ष तक की मांग को साफ करना होगा जिससे व्यवसाय के समापन के लिए आवेदन प्रस्तुत किया गया है। जैसा कि इसमें बताया गया है दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपका ट्रेड लाइसेंस को कैंसिल कर दिया जाए इस फाइनेंशियल ईयर में, तो आपको अभी तक का ट्रेड लाइसेंस का जो ड्यूज़ है, ट्रेड लाइसेंस को अप टू डेट करना पड़ेगा, उसको पेमेंट करना पड़ेगा। और उसके साथ साथ आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स है, वो डॉक्यूमेंट्स क्या है मैं आपको बताऊंगा। अगर आप चाहते हैं कि इस करेंट फाइनेंशियल ईयर में आपका डिमांड नोटिस ना बने तो आपको ट्रेड लाइसेंस को थर्टी फर्स्ट मार्च का पहले आपको कैंसिल करना पड़ेगा। अगर आप ट्रेड लाइसेंस थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद कैंसिल करना चाहते हैं या करने जा रहे हैं तो आपको इस करेंट फाइनेंशियल ईयर का आपको डिमांड नोटिस को पेमेंट करना पड़ेगा। जो करेंट फाइनेंशियल ईयर का जो चार्जेस है वो आपको पेमेंट करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप कर सकते हैं। चलिए अब जानते हैं क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, किन-किन कंपनियों के लिए, अलग-अलग कंपनियों के लिए अलग-अलग तरह का नियम है। मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ। For closure of registered office of private limited and limited company registered under Companies Act 1956 as amended from time to time, photocopy of the extract board resolution of the company along with an intimation of permission from ROC under section 560 of the Companies Act 1956 and original paid up certificate of enlistment with the payment receipt. Private limited company के लिए पंजीकृत कार्यालय को बंद करने के लिए लिमिटेड या लिमिटेड कंपनी अधिनियम 1956 के तहत पंजीकृत समय-समय पर संशोधित कंपनी के एक्सट्रैक्ट बोर्ड रेजुलेशन की फोटोकॉपी के साथ एक एडमिशन या आरओसी कंपनी के अधिनियम 1956 के यूएस 560 और भुगतान रसीद के साथ मूल भुगतान प्रमाण पत्र का मूल भुगतान। यानी अगर आपका कंपनी प्राइवेट लिमिटेड है और या रजिस्टर्ड प्राइवेट लिमिटेड है या लिमिटेड कंपनी है तो आपको आपका एक जेरोक्स कॉपी चाहिए, एक फोटो कॉपी चाहिए बोर्ड रेजुलेशन का। आप एक बोर्ड रेजुलेशन निकालिए जहां पर आप मेंशन कीजिए कि आप अपना ट्रेड लाइसेंस को कैंसिल करना चाहते हैं। साथ भी आपको इंटीमेशन करना पड़ेगा या परमिशन लेना पड़ेगा आरओसी से कि आप अपना ट्रेड लाइसेंस को बंद करना चाहते हैं। और साथ में आपको जो सीई है, मतलब ट्रेड लाइसेंस का जो सर्टिफिकेट है ओरिजिनल, वो चाहिए और पेमेंट रिसिप्ट चाहिए। ये लेकर आपको नज़दीकी जो कल KMC का ऑफिस है वहाँ पर जाना पड़ेगा। जाने से आप कैंसिल कर सकते हैं। साथ में एक लेटर चाहिए, वो लेटर मैं आपको वीडियो का अंत में बताया हूँ किस तरह से आप लेटर लिखेंगे।
अब जानते हैं for closure of branch office of private limited या limited company registered under Act 1956 as amendment from time to time, photocopy of board resolution certificate of incorporation in ROC of registered office and original paid up certificate of enlistment with the payment receipt. Same, अगर आपका ब्रांच ऑफिस को, अगर आपका कंपनी प्राइवेट लिमिटेड है, लिमिटेड कंपनी है और आपका ब्रांच का ट्रेड लाइसेंस को कैंसिल करना चाहते हैं तो आपको एक फोटोकॉपी चाहिए बोर्ड रेजुलेशन का। एक बोर्ड रेजुलेशन बनाइए कंपनी का, जहां पर आप दिखाइए कि आप अपना ट्रेड लाइसेंस को कैंसिल करना चाहते हैं और साथ ही आपका आरओसी को इंटीमेट कीजिए, आरओसी का एक सर्टिफिकेट दीजिए, ओरिजिनल पेड अप, ओरिजिनल जो ट्रेड लाइसेंस का सर्टिफिकेट वो और जो करंट पेमेंट रिसिप्ट है वो लेकर और साथ में एक एप्लीकेशन लेटर लेकर आपको कांटेक्ट करना पड़ेगा KMC डिपार्टमेंट में, जहां आपका ट्रेड लाइसेंस को कैंसिल कर दिया जाएगा। अगर आपका कंपनी पार्टनरशिप फर्म है, for closure of partnership firm, photocopy of the partnership deed of dissolutions along with the partnership formations deed and original paid up certificate of enlistment with the payment receipt. साझेदारी फर्म को बंद करने के लिए साझेदारी निर्माण विलेख की साझेदारी डीड की फोटोकॉपी, साझेदारी प्राप्ति विलेख और मूल भुगतान रसीद के साथ नामांकन का प्रमाण पत्र के साथ जाना पड़ेगा। मतलब सेम चीज़, फोटोकॉपी ऑफ चाहिए आपको पार्टनरशिप डीड का, एक बोर्ड रेजोल्यूशन निकालना पड़ेगा, एक रेजोल्यूशन निकालना पड़ेगा जहां दिखाना पड़ेगा कि आप ट्रेड लाइसेंस को कैंसिल करना चाहते हैं और आपका ओरिजिनल जो डीड है पार्टनरशिप का वो उसका जेरोक्स कॉपी चाहिए और साथ में आपका ट्रेड लाइसेंस का जेरोक्स ओरिजिनल ट्रेड लाइसेंस चाहिए और साथ में जो पेमेंट किए हैं वो पेमेंट का रिसीव और एक एप्लीकेशन के साथ आप नज़दीकी KMC, KMC ऑफिस में जाकर कांटेक्ट कीजिए, आपका वहाँ से कैंसिल कर लिया जाएगा। अब जानते हैं दोस्तों कि लेटर किस तरह से टाइप करेंगे, किस तरह से लेटर लिखेंगे KMC डिपार्टमेंट को, जिससे कि आप अपना ट्रेड लाइसेंस को कैंसिल कर सकते हैं। इसके लिए आपको लिखना है आपका खुद का कंपनी का लेटर हेड में, कंपनी का लेटर हेड में एक लेटर एप्लीकेशन लिखिएगा। एप्लीकेशन के ऊपर application form for cancellation of trade licence देख सकते हैं आप अपनी स्क्रीन पर। मैंने एक लेटर टाइप किया है, मैं पढ़ दे रहा हूँ। ये लेटर को आप अपने टाइप कर लीजिए।
या लिख लीजिए अपने हाथों से, application form for cancellation of trade licence. आप मेंशन कर टू करके लिखिए the trade licence officer Kolkata municipal corporation Kolkata. Reference में दीजिएगा सीई नंबर, आपका जो सीई नंबर है ट्रेड लाइसेंस का, कंपनी नेम, ऑफिस नेम या ट्रेड लाइसेंस नेम जो है वो डाल दिए। उसके बाद सब्जेक्ट में लिखना है आपको cancellation of trade licence, bracket में सीई नंबर दे दीजिए। फिर लिखिए आपको sir, with reference to the above subject we need to cancel the CE number. आप सीई नंबर डाल दीजिए। Following are the my details of registration, आपका जो डिटेल्स है रजिस्ट्रेशन का वो डाल दीजिए। नेम ऑफ द एस्टेब्लिशमेंट, आपका कंपनी का नाम दीजिए, एस्टेब्लिशमेंट कोड या सीई नंबर डालिए यहाँ पर। उसके बाद हो सके तो आप कंपनी का एड्रेस डाल दीजिए। उसके बाद लिखिए kindly do the needful your sincerely. आप अपना सिग्नेचर कीजिए, पार्टनरशिप है तो पार्टनरशिप पार्टनर सिग्नेचर करेंगे विथ कंपनी का सील का साथ और डेट का साथ। और आपको इंक्लोजर में देना है, जिससे कि मैंने ऊपर बताया क्या क्या इंक्लोजर में डालना है, वो सारे चीज़ का फोटोकॉपी आप इंक्लोजर में डाल दीजिए। डाल के आप KMC डिपार्टमेंट में संपर्क कीजिए, आपका ट्रेड लाइसेंस कैंसिल हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरा वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। दोस्तों, एक चीज़ याद रखिएगा, ट्रेड लाइसेंस कैंसिल करने के लिए कोई भी ऑनलाइन प्रक्रिया, ऑनलाइन प्रोसीड्योर नहीं है। आपको ऑफलाइन सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ जो बताया गया है इस वीडियो में साथ संपर्क करने से ही आपका ट्रेड लाइसेंस कैंसिल होगा। धन्यवाद।